हाय, काफ़ी लोगों ने स्टार्टिंग से ही हमारे इस चैनल पे कमेंट किया है कि यार आप कौन सा कैमरा यूज़ करते हो, कौन सी फ्लैश यूज़ करते हो, क्या लाइटिंग सेटअप है आपका, सारी चीज़ें हमको बता दो। तो ठीक है, इस वीडियो में आपको सारी चीज़ों की जानकारी मिल जाएगी। मैं एक कैंडिड वेडिंग फोटोग्राफर हूँ, इसके लिए जो भी मेरे कैमरा बैग में होगा ये सारी जो चीज़ें हैं वो आपको as a professional candid wedding photographer काम में आएगी। तो ये वीडियो डेडिकेटेड उसी के लिए है। तो ये वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ऑफ कोर्स ये चैनल जो है वो ख़ास फोटोग्राफर्स के लिए बनाई गई है और उसमें बहुत सारा यूज़फुल कंटेंट है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक करें और ये सारे लोग जो फोटोग्राफर बनना चाहते हैं प्लीज़ उनको ये चैनल शेयर कीजिए। तो चलिए जल्दी से देखते हैं कि क्या है कैमरा बैग में। मेरे कैमरा बैग के अंदर जो पहली चीज़ है वो है कैनन का फाइव डी मार्क फोर। ये एक फुल फ्रेम कैमरा है जिसका रेजोल्यूशन बहुत ही अच्छा होता है। रेजोल्यूशन अच्छा होने की वजह से जो भी फ़ोटो की क्वालिटी होती है वो बहुत ही शार्प और जो कलर्स होते हैं वो बहुत ही बेहतरीन आते हैं। इसके लिए हम लोग एक फुल फ्रेम कैमरा यूज़ करते हैं और मैंने Canon five D mark four को प्रेफर किया है। और इसी के साथ जो डायनामिक रेंज है कैमरा का वो भी बहुत अच्छा है। डायनामिक रेंज का मतलब होता है कि आपके जो हाइलाइट्स एंड शैडोज़ होते हैं, जो भी पोर्ट्रेट फ़ोटो आप खींचते हो उसमें जो डिफरेंस होता है वो बहुत ही फैल जाता है। मतलब आपको छः स्टॉप पाँच स्टॉप का आपको डायनामिक रेंज मिलता है। अभी ये डायनामिक रेंज क्या है वो हमको एक नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, पर अभी के लिए मैंने आपको एक आसान भाषा में ये कॉन्सेप्ट समझाया है। इसके बाद ये कैमरा का जो I S O है वो मुझे लो लाइट कंडीशन में हेल्प करता है काम करने के लिए। साथ ही साथ उसकी जो डेप्थ ऑफ फील्ड है, जब भी मैं पोर्ट्रेट लूँ तब मुझे शैलो डेप्थ ऑफ फील्ड लेने में काफ़ी हेल्प करती है। अभी आप बताओगे कि यार मैंने कैनन का कैमरा ही क्यों प्रेफर किया, क्योंकि बहुत स्टार्टिंग से ही मैं कैमरा यूज़ कर रही हूँ जो है कैनन के कंपनी का। पहले मैंने यूज़ किया था फाइव डी मार्क टू, फिर थ्री एंड अब फोर। मैंने रेंज और सीरीज़ में ही यह कैमरा यूज़ किया है, जिसकी वजह से जितने भी लेंसेज मैंने यूज़ किया है या जो फ्लैश मैंने यूज़ किया है, जो भी सारी एक्सेसरीज़ आपको एक कैमरा के लिए लगती है वो सारे के सारे जो दूसरे कैमरा है वही कंपनी के जो दूसरे कैमरा है उसके साथ कंपैटिबल होती है। मतलब सपोज़ कि मैं कैनन से सोनी में शिफ्ट करूँ या सोनी से निकॉन में शिफ्ट करूँ, सारी कंपनीज अच्छी ही है, पर साथ ही साथ मुझे अडेप्टर लेने पड़ेंगे या फिर दूसरे लेंसेज लेने पड़ेंगे, फ्लैश अलग से लेनी पड़ेगी, जिसकी वजह से मेरा खर्चा बढ़ जाएगा। और क्या ज़रूरत है जब मेरे पास ऑलरेडी जो चीज़ है उसी को मैं यूज़ कर सकती हूँ आगे चल के भी। जब हम लेंसेज की बात कर ही रहे हैं तो सबसे पहला लेंस जो मेरी कैमरा किट में है वो है फिफ्टी एम एम का लेंस, जो आपको एफ वन पॉइंट एट देता है, काफ़ी शैलो डेप्थ ऑफ फील्ड देता है, जिसको मैं गेटिंग रेडी शूट, पोर्ट्रेट के वक्त या काफ़ी वक्त वेडिंग की विधि में यूज़ कर लेती हूँ।
दूसरा लेंस जो है वो है seventy two hundred M M का लेंस, जो मैं close up shots, candid moments, natural moments, ये सारी चीज़ों में यूज़ कर लेती हूँ और काफ़ी बेहतरीन फ़ोटोज़ मुझे मिलते हैं। इसमें एफ टू पॉइंट एट है और I S image stabilization two है, इसके वजह से मेरा हैंडशेक वगैरह सब कुछ कंट्रोल हो जाता है। जो तीसरा लेंस है वो मैं twenty four one nought five use करती हूँ और बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ, क्योंकि ये जो लेंस है वो काफ़ी वर्सेटाइल है। ऑफ कोर्स इसमें एफ फोर है तो आपको थोड़ा सा जो डेप्थ ऑफ फील्ड मिलना चाहिए वो कम मिलता है, ये एक माइनस पॉइंट है। बट अगर आप देखने जाओ तो ये लेंस मैं काफ़ी बार काफ़ी जगह पे यूज़ करती हूँ। पहला लेंस जो मैंने कैमरा के साथ लिया था वो यही वाला था। ये वाला जो लेंस है, जब कोई परफॉर्मेंस हो या जब कोई विधि हो जिसमें मुझे क्लोज़अप जाना हो या मुझे वाइड जाना हो, तो एक ही लेंस में काफ़ी सारे शॉट्स मुझे मिल जाते हैं। ग्रुप फ़ोटोज़ हो, सारी जगह पे ये चीज़ मैं यूज़ कर लेती हूँ। जो चौथा लेंस है वो है सिक्सटीन थर्टी फाइव का लेंस। अभी ये लेंस मैं बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करती हूँ, पर काफ़ी जगह पे, जैसे कि अगर मुझे डेकोरेशन लेना हो या फिर पूरा का पूरी सेरेमनी का एक फुल लॉन्ग शॉट लेना हो या फिर मुझे एक ऐसा शॉट लेना हो जहाँ पे बहुत सारे ग्रुप के लोग हैं, बहुत सारा बहुत बड़ा ग्रुप है, ये सारी जगह पे, या फिर अगर डीजे पार्टी है और मुझे एकदम क्लोज जाके एकदम ड्रामेटिक इफेक्ट वाला फ़ोटो लेना हो, तब मैं ये लेंस यूज़ करती हूँ। अभी आप बताओगे ठीक है, क्या मैं डिटेल में जान सकता हूँ कि कौन सा लेंस कहाँ पे यूज़ होता है? हमने ऑलरेडी इस पे एक वीडियो बनाया है, आप इस वीडियो के बाद ये वाला वीडियो प्लीज़ चेकआउट करिए। उसमें सारी डिटेल्स मैंने समझाई है कि कैसे एक वेडिंग फोटोग्राफर अलग अलग लेंसेज के थ्रू और कहाँ कहाँ कौन से कौन से फंक्शन वाइज समझाया है कि कौन सा लेंस आपको कहाँ यूज़ करना चाहिए। लेंसेज के बाद आता है लाइट्स, और लाइट में सबसे पहली चीज़ होती है फ्लैश। मैं कैनन की डेडिकेटेड फ्लैश यूज़ करती हूँ, मतलब जो कैनन की कंपनी की जो फ्लैश होती है उसी को अपने कैमरा में लगा के यूज़ करती हूँ। देखिए, आपके पास दूसरी सारी कंपनीज़ की लाइट्स भी मिलेगी, जैसे सनपैक है, डिजिटेक है, आपको बहुत सारी थर्ड पार्टी फ्लैशेस, बहुत सारी सिम्पेक्स, काफ़ी सारी फ्लैशेस आपको मार्केट में मिलेगी। मैंने भी उसको यूज़ की है, पर प्रॉब्लम ये आता है कि वो एक डेडिकेटेड फ्लैश नहीं है और उसके अंदर जो कंट्रोल्स होते हैं वो कम होते हैं, जिसके वजह से कभी-कभी वो सिंक नहीं कर पाता है आपके कैमरा के साथ और आपको ब्लैंक्स मिलने लगते हैं अपने फ़ोटोज़ में। और मैं बहुत ही बोर हो जाती थी, फ्रस्ट्रेट हो जाती थी, जिसके वजह से मैंने एक डेडिकेटेड फ्लैश ली कैनन की, जिसका सिंकिंग कैमरा के साथ बहुत अच्छा है और साथ ही साथ उसके अंदर जो कंट्रोल्स है वो भी बहुत अच्छे हैं। तो आप ये फ्लैश को चेकआउट कर सकते हैं। इसके बाद मैं हमेशा एक एल ई डी लाइट रहती है जो अपने कैमरा बैग में कैरी करती रहती हूँ।
कभी कभार ऐसी सिचुएशन होती है कि मुझे फ्लैश के साथ फ़ोटोज़ नहीं खींचना, क्योंकि फ्लैश के साथ एक अलग इफ़ेक्ट आती है फ़ोटोज़ में। इसके लिए मैं एक एल ई डी लाइट यूज़ करती हूँ, जिसके वजह से कोई काफ़ी बार जो लो की पोर्ट्रेट्स होते हैं या फिर मुझे कहीं पे फील देनी है लाइट की, तो वो बहुत अच्छा लगता है और बहुत ही अच्छा काम में भी आता है। इसके लिए मैं एक एल ई डी लाइट बिल्कुल रखती हूँ। मेरे को एक सेवर की तरह काम होता है, मतलब कभी भी कहीं पे अटक जाऊँ ना तो एल ई डी लाइट होती है या फ्लैश की सपोज की सेल की बैटरी होती है, चाहे कुछ भी हो जाए, एल ई डी लाइट काफ़ी काम में आ जाती है। एंड आपके जो साथ जो सिनेमाटोग्राफर हो गए या वीडियोग्राफर हो गए, उनको भी आपका फ्लैश का वो फायर होता है ना बारी बारी और ब्लिंक्स आता है, वो भी जो दूसरे फोटोग्राफर्स वीडियोग्राफर को आपका फ्लैश नड़ेगा तो ये जो एल ई डी है वो उनको भी हेल्प करेगा और आपका भी काम सही हो जाएगा। इसके बाद मैं गोडोक्स का लाइटिंग सेटअप यूज़ करती हूँ। A D two hundred pro वाली हमारे पास दो लाइट्स है, जिसको हम लोग सेटअप करके portraits, couple portraits, family groupings, stage के ऊपर, ये सारी चीज़ें मैं कैप्चर करती हूँ। बहुत ही ज़्यादा शार्प क्रिस्टल क्वालिटी वाले फ़ोटोज़ आते हैं। एंड भले ही ये एक थर्ड पार्टी लाइटिंग सेटअप है, पर फिर भी इसका जो कैमरा के साथ सिंकिंग है वो बहुत ही अच्छा है। अभी आप बताओगे तो यार फिर फ्लैश लेने की क्या ज़रूरत है। देखो फ्लैश का जो यूसेज मैंने अभी तक किया है वो अलग जगह पे है। मैं जहाँ जाऊँ वहाँ पे गोडोक्स का लाइट लेके नहीं घूम सकती हूँ, राइट। मुझे एक असिस्टेंट चाहिए होगा कि जो पकड़ के रखे। पर फ्लैश है वो मैं अलग जगह पे यूज़ करती हूँ, जैसे सेरेमनी है या ग्रुप फ़ोटो वगैरह में। और जो ये सेटअप है वो actually proper setup stand wand को लगा के, सॉफ्ट बॉक्स उसके ऊपर लगा के मैं फ़ोटोग्राफी करती हूँ और बहुत ही अच्छी फ़ोटोज़ आते हैं। शार्प क्लियर क्लियर क्वालिटी, जो कलर्स होते हैं वो भी बहुत अच्छे मिल जाते हैं। लाइटिंग सेटअप के साथ जो जिलेटिन का पेपर होता है या सॉफ्ट बॉक्स होता है, अम्ब्रेला होता है, वो भी सारी चीज़ें हम लोग कैमरा बैग के साथ का जो एक सेटअप होता है उसमें रखते हैं, ताकि हम लोग को अलग अलग वेरिएशन मिले लाइट को रखने के लिए और लाइट के कलर्स को चेंज करने के लिए भी। जब भी हम लोग आउटडोर में फ़ोटोग्राफी करते हैं तब मैं एक रिफ्लेक्टर रखती हूँ, ताकि कहीं पर भी अगर मुझे ऐसा लगे कि लाइट बहुत ही शैडो आ रहा है यहाँ पे आ, गले के पास, या ऐसा कुछ हो कि बहुत सारे पोर्ट्रेट हो और फेस पे लाइट कम आ रहा है, तो मैं वो रिफ्लेक्टर रख के फेस पे लाइट आ जाए ऐसा सिचुएशन क्रिएट कर देती हूँ। पर रिफ्लेक्टर यूज़ करने की बारी बहुत ही कम आती है। इन my case ज़्यादातर मैं नेचुरल लाइट को उसी तरह से यूज़ करती हूँ जहाँ पे रिफ्लेक्टर की इतनी ज़रूरत ना गिरे। मैं जानती हूँ कि आप लोगों को ना एडवांस लाइटिंग सीखनी है, mastering the art of lighting. पता है मैंने आपको एक अगले वीडियो में बताया था कि आपको एक ऐसा कोई लाइटिंग का वीडियो चाहिए, तो काफ़ी लोगों ने उस चीज़ पे कमेंट किया है एंड हम लोग आपके लिए एक लंबा और अच्छा मास्टर क्लास वीडियो लेके आने वाले हैं। हम यूजुअली दस पंद्रह मिनट के वीडियोस अपलोड करते हैं, पर ये जो वीडियो होगा वो लंबा और काफ़ी डेप्थ वीडियो होगा, तो प्लीज़ वो वीडियो को चेकआउट कीजिए। ये महीने में वो वीडियो आने वाला है। ये एक प्रीमियर एपिसोड है जिसके लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हो और उस वीडियो के लिए वेटिंग में डाल सकते हो, ताकि आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे और आप हमारे साथ उसमें लाइव चैट भी कर सकते हो।
इस संडे को खास हम लोग ने लाइव सेशन रखा है जो आप अटेंड कर सकते हो और आपके जो भी क्वेश्चंस हैं कि आपको कौन सा इक्विपमेंट लेना चाहिए वो सब कुछ पूछ सकते हो। लाइटिंग सेटअप के बाद हम लोग उसके अंदर दूसरी सारी जो एक्सेसरीज़ है उसे यूज़ करते हैं, जैसे कि batteries, chargers, cell, S D card, ये सारी चीज़ें जो होती है वो एक्सेसरीज़ में गिनी जाती है। मतलब अगर आपके पास एक एक्स्ट्रा सेल होगा फ्लैश का, तो आपके एक फ्लैश की जोड़ी अगर उसका जो चार्जिंग है वो ख़त्म हो गया तो आपके पास दूसरे सेल्स है जो आप लगा सकते हो। एट the same time जो पहले वाले सेल थे उसको वापस चार्जिंग में रख सकते हो, इसके लिए आपको चार्जर चाहिए। वैसे ही आपके कैमरा की जो बैटरी होती है उसकी भी दो या तीन बैटरी आपके पास एक्स्ट्रा होनी चाहिए, ताकि ऐसा ना हो जाए कि आपके पास बैटरी ही नहीं है और कैमरा पकड़ के खड़े हो। ठीक है, तो आपके पास चार्जर, बैटरी, ये सारे बैकअप होने चाहिए, सेफ्टी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। वो गूफ अप प्लीज़ मत कीजिएगा कि यार एक्स्ट्रा बैटरी लेने की क्या ज़रूरत है। आपके पास एस डी कार्ड्स होने चाहिए या सी एफ कार्ड्स होने चाहिए, जो भी आपके कैमरा के अंदर कंपैटिबल होता है। ये जो एस डी कार्ड या सी एफ कार्ड है उसका जो स्पीड है, राइटिंग स्पीड है, वो फास्ट होना चाहिए, क्योंकि आपका कैमरा हाई रेजोल्यूशन है, फुल फ्रेम कैमरा है, तो ये एस डी कार्ड्स उसको जल्दी से राइट कर देते हैं, तो आपको आगे जाके तकलीफ़ नहीं होती है और प्रोसेसिंग फास्ट हो जाती है। अभी ये सारे इक्विपमेंट्स के साथ मैं कुछ ऐसी एक्सेसरीज़ यूज़ करती हूँ जिसके वजह से फ़ोटोज़ में क्रिएटिविटी और भी बढ़ जाती है। तो सबसे पहला आता है क्रिस्टल बॉल, उसके बाद आता है फूल, फिर आता है मिरर या मोबाइल फ़ोन, या फिर आता है मिर्ची लाइट्स, फिर आता है जो ग्रिड होती है वो यूज़ करते हैं, एंड जिलेटिन पेपर। आप देख सकते हो कि ये सारी चीज़ों को यूज़ करने से कितने अमेजिंग इंटरेस्टिंग शॉट्स मुझे मिलते हैं। आपको ये सारी चीज़ें लोकल मार्केट में कहीं से भी मिल जाएगी, ठीक है। अभी अगर आप यही चीज़ें जो कंपनी वाले जो बेचते हैं, जैसे वो गोबो इफेक्ट के लिए, वो बहुत ही महंगे होते हैं, ठीक है। अगर आप जिलेटिन पेपर के बदले अगर वो पैनल्स यूज़ करते हो तो बहुत ही प्रोफेशनल होगा, पर फिर आपको उसके लिए एक्स्ट्रा चार्जेस देने पड़ते हैं। अगर आप ग्रिड्स के बदले, जो मैंने अभी एक्रेलिक शीट का ग्रिड बनाया है, उसके बदले अगर आप एक ये यूज़ करते हो, जो गोबो इफेक्ट वाला पैनल यूज़ करते हो, वहाँ पर उसके लिए आपको तीन चार हज़ार का खर्चा हो जाएगा। तो यही है कि ये सारी चीज़ें मैं आसानी से आपको कहीं से भी मिल भी जाएगी और आपको ऐसे इंटरेस्टिंग अमेजिंग फ़ोटोज़ भी आ जाएंगे। मैं कोई भी ब्रांड को फेवर नहीं कर रही हूँ कि कैनन अच्छा है, निकॉन अच्छा है, सोनी अच्छा है। और मैं ये भी जानती हूँ कि काफ़ी लोगों ने मुझे ये क्वेश्चन किया है कि मैं कौन सा, मतलब आप कौन सा कैमरा लें, तो उसके लिए ऑलरेडी हम लोगों ने एक वीडियो बनाया हुआ है जो आप चेकआउट कर सकते हो, और मैंने बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि कौन सा कैमरा किस कैटेगरी लिए के लिए और किसके लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहता है। साथ ही साथ मैं आपको एक चीज़ बहुत ही क्लियर समझा दूँ, जो सारी चीज़ें मैं यूज़ करती हूँ ये मेरे लिए वर्क कर रही है। As a photographer with experience, with knowledge and spending so many years into the field of photography, मैं ये जानती हूँ कि ये सारी चीज़ें मेरे लिए यूज़ होती है।
आप आपकी किट डेवलप करते हो, मतलब आप सबसे पहले कैमरा लेते हो और उसके साथ एक लेंस लेते हो, उसके बाद आप दूसरा लेंस लेते हो, तीसरा लेंस लेते हो, ऐसे करते करते आप पाँच छः लेंस ले लेते हो। फिर आप फ्लैश लेते हो, एक्सेसरीज़ लेते हो, जो भी सारी चीज़ें हैं ना आप एक्सपीरियंस के साथ लेते हो। मैंने स्टार्टिंग में सिर्फ एक ही बैटरी ली थी, फिर मुझे लगा कि यार मुझे तो बैटरी की बैकअप की ज़रूरत पड़ रही है, और एक बैटरी ले लो, दो चार्जर ले लो, फ्लैश मैं दो सेल ले लूँ। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ना, जैसे जैसे आप बिजनेस में डेवलप करते हो, जैसे जैसे क्लाइंट आते हैं और उनकी रिक्वायरमेंट होती है, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी आगे बढ़ती है, वैसे वैसे आपका दिमाग खुलता है, आपकी जेब भरती है और आप ये सारी चीज़ों में इन्वेस्ट करते हो। और जो भी चीज़ें आप इन्वेस्ट कर रहे हो बहुत ही सोच समझ के, ध्यान से रिसर्च करके प्लीज़ लीजिए। काफ़ी लोग ऐसी ही चीज़ों को लेने लगते हैं। हमारी जो मार्केट है फोटोग्राफी की, बहुत ही एक्सपेंसिव खर्चे वाली मार्केट है। ऐसा कोई ब्यूटिशियन का मार्केट या पेंटर या का मार्केट नहीं है जहाँ पे आपको सस्ते में कोई चीज़ मिल जाएगी। सस्ते में मतलब एक लाख, दो लाख, चार लाख, पाँच लाख, ऐसी सारी महंगी महंगी इक्विपमेंट हमारी होती है और इतने सारे पैसे हम लोग को खर्चने पड़ते हैं। तो आपको सोच समझ के, रिसर्च करके, दो चार बार वो चीज़ यूज़ करके ही कोई चीज़ खरीदे। ये सेटअप मेरे लिए फंक्शन करता है। काफ़ी फोटोग्राफर्स आपको बोलेंगे कि पचासी एम एम ले लो, पैंतीस एम एम ले लो, सौ एम एम ले लो, क्योंकि वो उनके लिए वर्क करता है। उनको चाहिए कि उनके पोर्ट्रेट में डेप्थ ऑफ फील्ड ज़्यादा हो, या उनके पैंतीस एम एम के पोर्ट्रेट्स हो या पचासी एम एम के पोर्ट्रेट्स हो, वो उनका आउटलुक है और ये मेरा आउटलुक है। हर फोटोग्राफर अपने हिसाब से काम करता है और उसी हिसाब से अपनी जो कैमरा की किट है वो डेवलप करता है। और आपको भी ये सारे वीडियो से इंस्पिरेशन लेनी चाहिए, सीखना चाहिए, पर at the end of the day आपको आपका चॉइस खुद करना चाहिए। सो बाय then अगर आपको आपका डिसीजन और भी अच्छे से डेवलप करना है तो ये चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसमें ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस आते रहेंगे। और इस वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो। एंड ऑफ कोर्स आपके सारे फ्रेंड्स जो फोटोग्राफर बनना चाहते हैं उसको ये वीडियो शेयर कीजिए, क्योंकि उनको भी इस वीडियो से नॉलेज मिल सकती है। And bye then, thank you so much, see you soon.